गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स जो हम बीएससी पार्ट फ़र्स्ट की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ले रहे हैं, उसके अंदर आज का जो हमारा टॉपिक है वो है एल्कीन्स। सबसे पहले हम लेंगे कि एल्कीन्स किसको कहते हैं। उसके बाद में इसके बनाने के मेथड लेंगे और उनकी केमिकल और फिज़िकल प्रॉपर्टी, उसके बाद में इसमें मार्कोनिकॉफ नियम और इसकी जो मेन मेन रिएक्शंस हैं उनको लेंगे। सबसे पहले हम आ जाते हैं कि एल्कीन किसको कहते हैं। को ओपन चेन वाले अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स को एल्कीन्स कहा जाता है। ये जो एल्कीन्स हैं इनके अंदर कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड बना हुआ होता है और इनका general formula C N H two N होता है। ये तो एल्कीन किसको कहते हैं उसके बारे में। उसके बाद जैसा हम लेते हैं उसी ट्रेंड पे इसका नोमेनक्लेचर, इनका भी नोमेनक्लेचर करने के लिए ट्राइबल सिस्टम, डिराइव्ड सिस्टम और आईयूपीएसी सिस्टम यूज़ किए जाते हैं। जैसा हमने पहले के लिए कहा, ट्राइबल और डिराइव्ड सिस्टम की अपेक्षा आईयूपीएसी सिस्टम को हम ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं और उसी के हिसाब से इनके नोमेनक्लेचर करते हैं। जो आईयूपीएसी Nomenclature के जो रूल हैं वो फॉलो करके और इनका नाम लिखा जाता है। जैसे सबसे पहले लॉन्गेस्ट चेन को चूज़ करना होता है, उसके बाद उसकी नंबरिंग की जाती है और नंबरिंग उस साइड से करते हैं जिस साइड से डबल बॉन्ड को कम से कम नंबर मिले। फिर एल्केन के नाम का जो एन है उसको हटा के और एल्कीन ईन लगा देते हैं। Then main chain में जो एल्काइल ग्रुप जुड़ा हो उसकी संख्या वो स्थान को इंग्लिश अल्फ़ाबेट के क्रम में एल्कीन के नाम से पहले लगा देते हैं। तो वही जो आईयूपीएसी के जो रूल है उसके अकॉर्डिंग हम इसमें एल्कीन्स का नोमेनक्लेचर करते हैं। जैसे हम यहाँ पे एग्जांपल लें, ये ब्यूटीन, तो ये इसका नाम टू ब्यूटीन कैसे, इसका नंबरिंग पहले लॉन्गेस्ट चेन चूज़ करेंगे, फिर उसका जिधर से डबल बॉन्ड पास में आता है उस हिसाब से इसका नंबरिंग देंगे, तो ये हो जाएगा टू ब्यूटीन। और हम एक एग्जांपल लें, वो है टू मिथाइल प्रोपीन। इसके इस हिसाब से हम इसके का नोमेनक्लेचर करते हैं और नाम लिखते हैं। ये कई सारे एग्जाम्पल यहाँ पर दिए हैं कि कैसे इनका नाम लिखे जाते हैं। इसके बाद आता है इसके इसके अंदर और वो है Method of Preparations, कि इनके बनाने की कौन-कौन सी विधियाँ हैं। एल्कीन के प्रिपरेशन में मेनली दो प्रकार की रिएक्शंस होती है। इसके जो मेथड लेते हैं बनाने के, उसके अंदर मुख्य रूप से दो तरीके की रिएक्शन होगी। एक कहलाती है एलिमिनेशन रिएक्शन, विलोपन अभिक्रिया, और दूसरा कहलाती है एडिशन रिएक्शन, योगात्मक अभिक्रिया। जैसे एलिमिनेशन तो उसके अंदर कुछ हटेगा और उसके बाद में नया प्रोडक्ट बनता है। तो एलिमिनेशन में हटता है, उसमें सिंगल बॉन्ड से फिर वो डबल बॉन्ड के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि बॉन्ड, दो बॉन्ड इसके अंदर हट जाते हैं इस कारण से। इसी तरीके से जैसा दूसरा जो मेथड है एडिशन का, उसके अंदर ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, क्योंकि कोई ऐड हुआ, ऐड हुआ तो एक दो बॉन्ड नए बन जाते हैं, तो ट्रिपल बॉन्ड जो है वो डबल बॉन्ड के अंदर कन्वर्ट होगा। तो एलिमिनेशन में सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड में और एडिशन के अंदर ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड के अंदर बदलता है। अब हम एक एक करके इसके मेथड लेते हैं कि इनको कैसे बनाते हैं। तो हमेशा इसके अंदर जो भी मेथड है बनाने के, वो उन सब में या तो एलिमिनेशन होगा या फिर एडिशन होगा। अब किस तरीके से होता है वो हम एक एक एग्जाम्पल द्वारा देखते हैं। सबसे पहला जो बनाने का मेथड है वो है एल्किल हैलाइडों के विहाइड्रो हेलोजनीकरण द्वारा, by the dehydrohalogenation of alkyl halides. इसके अंदर किसी एल्किल हैलाइड की कंसंट्रेट अल्कोहलिक पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ हीट करने से एल्कीन बनती है। जैसे हमने यहाँ एक एग्जांपल लिया आइसोप्रोपाइल ब्रोमाइड का। इसको का जब हम अल्कोहलिक पोटेशियम के साथ में रिएक्शन करवाते हैं तो ये प्रोपीन यहाँ पर बनती है। तो इसके अंदर एडजेसेंट कार्बन परमाणु से हाइड्रोजन और ब्रोमीन परमाणुओं का इसमें एलिमिनेशन या विलोपन हुआ है। तो इसके अंदर देखो एक कार्बन से हाइड्रोजन और उसके पास वाले से ये ब्रोमीन, ये दोनों हटे तो ये वाला जो अभिक्रिया है इसमें एलिमिनेशन हुआ है, एक ब्रोमीन और एक हाइड्रोजन, तो और एक कार्बन से हटा ब्रोमीन और दूसरे कार्बन से हटा हाइड्रोजन, तो ये वन टू विलोपन या वन टू एलिमिनेशन इसको कहते हैं। एक कार्बन से हेलोजन और दूसरे कार्बन से हाइड्रोजन, इसलिए ये वन टू एलिमिनेशन का एग्जाम्पल हैं। और जिस कार्बन पर हेलोजन जुड़ा हुआ होता है वो कार्बन कहलाएगा अल्फा कार्बन, और उसके पास वाला जो कार्बन है वो कहलाता है बीटा, ठीक है ना। जिस कार्बन पर हेलोजन जुड़ा हुआ होगा वो तो होगा अल्फा, और उसके पास वाला जो कार्बन होगा वो कहलाएगा बीटा, और उस बीटा कार्बन से जितने भी हाइड्रोजन जुड़े होते हैं वो सब बीटा हाइड्रोजन कहलाते हैं। इसलिए इस रिएक्शन को अगर हम वापस देखें और इसको हम और इसका नाम दें तो क्या दे सकते हैं, अल्फा बीटा एलिमिनेशन रिएक्शन, क्योंकि अल्फा कार्बन जिस जिससे हेलोजन जुड़ा हुआ है वो अल्फा, उसके पास वाला कार्बन बीटा और उससे जुड़े हुए हाइड्रोजन भी बीटा होंगे। तो इसके अंदर एक कार्बन से हेलोजन हटा, दूसरे कार्बन अर्थात बीटा कार्बन से हाइड्रोजन हटे, इसलिए ये अल्फा बीटा एलिमिनेशन भी कहलाता है। अब इसके प्रोडक्ट बनते समय सेटजेफ नियम की पालना होती है, ठीक है। ये एक इम्पॉर्टेंट रूल है इसके अंदर, और वो उसमें से क्वेश्चन भी आते हैं, पूछा भी जाता है कि ये जो प्रोडक्ट बनते हैं उस समय सेटजेफ नियम की पालना होती है। इस अब ये नियम क्या है, इस नियम के अनुसार वो एल्कीन बनेगी जो ज़्यादा शाखित मतलब ब्रांच्ड हो, वो एल्कीन ज़्यादा बनती है। तो ये इस एलिमिनेशन के अंदर सेटजेफ नियम की पालना होगी और वो प्रोडक्ट ज़्यादा बनेगा जो ज़्यादा शाखित हो। ये सेटजेफ का नियम है। अब हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेते हैं और उससे इसको समझाते हैं कि ये सेटजेफ नियम क्या है और उसके अकॉर्डिंग कौन सा प्रोडक्ट बनेगा। तो ये हमने एक एग्जाम्पल लिया टू हेलो, इस यहाँ पर हमने लिया है टू हेलो ब्यूटेन, ठीक है ना। अब ये जो टू हेलो ब्यूटेन है इसका जब हम इसके अंदर यही वाली जो ऊपर रिएक्शन ली थी कि कंसंट्रेशन अल्कोहलिक पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ जब हम इसको गर्म करते हैं तो उस समय इसके अंदर ये दो एल्कीन बनती हैं, एक थोड़ी कम मात्रा में बनी और दूसरी ज़्यादा मात्रा में बनती है। तो इसका जो मेन प्रोडक्ट बना इस टू हेलो ब्यूटेन से वो हुआ टू ब्यूटीन। बनते तो वन ब्यूटीन और टू ब्यूटीन है, पर वन ब्यूटीन बहुत कम मात्रा में है, तो मेन प्रोडक्ट कौन सा हुआ, टू ब्यूटीन। अब ये सेटजेफ रूल के हिसाब से बना। सेटजेफ रूल अभी हमने बताया था क्या होता है, जो ज़्यादा शाखित एल्कीन है वो ज़्यादा बनती है। सेटजेफ नियम ये कहता है। तो यहाँ पर भी जब इसमें, क्योंकि ये जो टू हेलोब्यूटेन है इसके अंदर देखो जिस कार्बन से हेलोजन जुड़ा हुआ है वो अल्फा कार्बन, उससे जुड़े हुए कार्बन बीटा, तो इसमें टू हेलोब्यूटेन के अंदर दो बीटा कार्बन है। अब इन दोनों बीटा कार्बन से जुड़े हुए हाइड्रोजन वो बीटा हाइड्रोजन है। तो यहाँ पर इस तरीके से दो प्रकार के प्रोडक्ट बनेंगे, पर दो प्रकार के प्रोडक्ट में हम मेन प्रोडक्ट किसको कहेंगे कि टू ब्यूटीन ये मेन प्रोडक्ट है, क्योंकि सेटजेफ रूल के हिसाब से शाखित जो एल्कीन है वो ज़्यादा बनती है। तो इसलिए इसको ये एग्जाम्पल हमने लिया टू हेलोब्यूटेन का और उससे हमने इसको बताया कि कौन सा प्रोडक्ट बनता है। ठीक है, अब हम डीहाइड्रोहेलोजनेशन की मैकेनिज़्म लेते हैं कि ये किस मैकेनिज़्म से होता है। तो इस ये जो अभिक्रिया है उसकी जो मैकेनिज़्म है वो दो प्रकार की हो, हो सकती है। एक कहलाती है यूनिमोलिकुलर और दूसरी कहलाती है bimolecular. Unimolecular E one mechanism, bimolecular E two mechanism. अब हम यहाँ पर ई वन और ई टू मैकेनिज्म को हम बिल्कुल शॉर्ट में यहाँ लेंगे, क्योंकि हमने जो फर्स्ट यूनिट लिया था वहाँ हमने एलिमिनेशन रिएक्शन की ई वन और ई टू को बहुत समझा चुके हैं। इस कारण से यहाँ पर हम इसको एक बार वापस लेते हैं कि जो ई वन मैके पहले हम लेते हैं ई वन मैकेनिज्म। ये फर्स्ट वाली बताई है हमने कि ई वन मैकेनिज्म से कैसे होता है कि ये जो हमने एक एल्किल हैलाइड लिया, इसके अंदर कार्बन और हेलोजन दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में बहुत डिफरेंस होने के कारण कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज और हेलोजन पर पार्शियली नेगेटिव चार्ज आ जाता है। ये यहाँ पर अभिकर्मक के प्रभाव से ये जो है वो एक कार्बोकेटायन बनता है और ये वाला जो स्टेप है इसके अंदर वो रेट डिटर्मिनिंग स्टेप है। अब इस रेट डिटर्मिनिंग इसमें जो कार्बोकेटायन बना है उसमें से एक बीटा प्रोटॉन निकलता है और एल्कीन बन जाती है। अब इसका जो रेट डिटर्मिनिंग स्टेप है उसके अंदर क्रियाकारी जो अणु है वो एक ही है, इस कारण से इसको हम एक अणुक या फिर ई वन मैकेनिज्म कहते हैं कि जो इसका वेग निर्धारक पद रेट डिटर्मिनिंग स्टेप है उसमें केवल एक ही क्रियाकारी अणु है, इसलिए ये व, ये वाली जो मैकेनिज्म है वो ई वन मैकेनिज्म कहलाती है। दूसरी जो यहाँ पे मैकेनिज्म होती है रिएक्शन में वो है ई टू मैकेनिज्म। इस ई टू मैकेनिज्म में एल्किल हैलाइड के ध्रुवीय अणु पर नाभिक स्नेही जो ओ एच है वो पीछे से आक्रमण करता है।
और एक ही पद में एल्कीन बनती है। इसके अंदर एक ऐसी ट्रांजिशन स्टेट बनती है जिसमें क्षार व बीटा प्रोटॉन के मध्य पूर्ण रूप से बंध बना हुआ नहीं है और हेलोजन और कार्बन के मध्य वाला बंध पूरा रूप से टूटा हुआ भी नहीं है। ऐसी जो स्टेट आती है उसको हम ट्रांजिशन स्टेट कहते हैं। ये बहुत तीव्र गति से उत्पाद में परिवर्तित हो जाती है। ये यहाँ पर इसकी ट्रांजिशन स्टेट बताई है कि ना तो पूरा पीछे से जो OH आक्रमण करता है वो ना तो पूरा जुड़ा हुआ होता है, ना ही हेलोजन पूरा इसमें से हटा हुआ होता है। ये ट्रांजिशन स्टेट है और ये बहुत जल्दी से इसके अंदर एल्कीन के अंदर परिवर्तित हो जाता है, क्योंकि इसका जो वेग निर्धारित पद है उसमें देखिए क्रियाकारी के दो अणु भाग ले रहे हैं। इस कारण से ये वाली जो रिएक्शन है वो बाईमोलिक्यूलर या द्विअणुक क्रियाविधि कहलाती है। अब विलोपन अभिक्रिया के लिए एल्किल हैलाइड की अभिक्रियाशीलता का क्रम tertiary is greater than secondary, secondary is greater than primary ये होता है। और यही जो ऑर्डर है वो कार्बोकैटायन के स्टेबिलिटी का भी ऑर्डर है। इसलिए हम ये कहते हैं कि जो विलोपन अभिक्रियाएं हैं मुख्य रूप से इवन क्रियाविधि द्वारा संपन्न होती हैं, जिनमें अभिक्रिया के दौरान कार्बोकैटायन बनते हैं। ये तो हमने लिया था डीहाइड्रोहेलोजनेशन ऑफ एल्काइल हैलाइड और उसकी मैकेनिज्म। दूसरा जो हम Method of Preparation लेते हैं एल्कीन का वो है बाय डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल, अल्कोहलों के निर्जलीकरण द्वारा। ये भी विलोपन अभिक्रिया ही है और इसमें जो एग्जाम्पल हम लेते हैं कि जब किसी एल्केनोल को कंसंट्रेट एसिड के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो एल्केनोल का निर्जलीकरण होकर एल्कीन बनती है। ये हमने यहाँ पर कोई अल्कोहल लिया, इसका डिहाइड्रेशन करवाया, उससे ये एक कार्बन से हाइड्रोजन, दूसरे कार्बन से OH मिलके वाटर निकल जाता है और यहाँ पर एक एल्कीन बनती है। यहाँ पर भी देखो सिंगल बॉन्ड बॉन्ड से ये डबल बॉन्ड बना। हमने पहले ही कहा था कि एलिमिनेशन के अंदर सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड के अंदर कन्वर्ट होता है, तो ये भी एक एलिमिनेशन रिएक्शन का ही एग्जाम्पल है। इसके अंदर भी वन टू एलिमिनेशन होता है और ये भी इसकी, इसके अंदर भी सेटजेफ नियम की ही पालना होती है और उसी के हिसाब से इसके अंदर प्रोडक्ट बनते हैं। तो ये भी एग्जाम्पल एक एलिमिनेशन रिएक्शन का है।
अब हम एक इसके अंदर टर्म आती है वो लेते हैं अल्कोहल के निर्जलीकरण में क्षेत्र की वर्णात्मकता, regioselectivity in alcohol dehydration. ये क्या होता है? अल्कोहलों के निर्जलीकरण में क्षेत्र की वर्णात्मकता क्या होता है, ये हम लेते हैं कि जब किसी अल्कोहल में केवल एक प्रकार के बीटा हाइड्रोजन परमाणु हो तो प्रोडक्ट में केवल एक ही एल्कीन बनती है। क्या अल्कोहल में केवल एक ही तरीके का बीटा हाइड्रोजन परमाणु होगा तो प्रोडक्ट में भी एक ही एल्कीन बनेगी। ये हमने यहाँ पर देखा कि वन प्रोपेनॉल का एग्जाम्पल लिया। अब वन प्रोपेनॉल के अंदर ये फर्स्ट वाला जिससे OH जुड़ा हुआ है वो अल्फा कार्बन, दूसरा वाला बीटा। इसमें हाइड्रोजन जो लगे हुए हैं दोनों, वो दोनों ही एक जैसे ही हैं, दो बीटा हाइड्रोजन है, तो जो प्रोडक्ट बना वो एक ही तरीके की एल्कीन बनी। पर जो दूसरा हम एग्जाम्पल लें उसमें भी देखो तो ये तो पहला वाला तो था वन प्रोपेनॉल, दूसरा वाला है टू प्रोपेनॉल, जिससे OH लगा हुआ है वो, वो कार्बन अल्फा और इससे दो बीटा लगे कार्बन लगे हुए हैं और दोनों बीटा कार्बन के पास में तीन तीन हाइड्रोजन है और दोनों ही बीटा कार्बन वाले हाइड्रोजन एक जैसे हैं, इसलिए जो प्रोडक्ट बना वो भी एक जैसा एक ही होता है। तो चाहे वन प्रोपेनॉल हो चाहे टू प्रोपेनॉल हो, इनके अंदर जो बीटा हाइड्रोजन है वो सेम है, इस कारण से दोनों के दोनों ही रिएक्टेंट एक ही जैसी एल्कीन बनाते हैं। तो बीटा हाइड्रोजन परमाणु अगर एक ही प्रकार के हैं तो प्रोडक्ट भी एक ही तरीके का बनता है, एक ही तरीके की एल्कीन बनती है। किंतु यदि अल्कोहल में दो प्रकार के बीटा हाइड्रोजन परमाणु हो तो एलिमिनेशन दोनों में से किसी भी एक बीटा हाइड्रोजन का हो सकता है और उस समय हमें एल्कीनों का मिक्सचर प्राप्त होता है। जैसे हम यहाँ एग्जाम्पल लें, ये है टू ब्यूटेनोल। अब टू ब्यूटेनोल के अंदर जो एक कार्बन जिससे OH लगा हुआ है उससे जुड़ा हुआ कार्बन यहाँ पर दो दो हैं। एक कार्बन के पास में तीन बीटा हाइड्रोजन है और दूसरे कार्बन के पास में दो बीटा हाइड्रोजन है। अब दोनों ही बीटा हाइड्रोजन एलिमिनेट हो सकते हैं, तो उस केस में यहाँ पर हमें एल्कीन का मिक्सचर मिलेगा। जब एक हाइड्रोजन एक बीटा हाइड्रोजन से बीटा कार्बन वाला हाइड्रोजन हटता है तो उससे वन ब्यूटीन और दूसरे वाले से हमको टू ब्यूटीन मिलती है। क्योंकि यहाँ पर दो प्रकार के बीटा कार्बन थे और उसमें दो ही तरीके के अलग अलग हाइड्रोजन थे, बीटा हाइड्रोजन थे, इस कारण से यहाँ हमें जो प्रोडक्ट मिलता है वो दो एल्कीन का मिक्सचर हमको मिलता है। अब यहाँ पर हम देखें कि वन ब्यूटीन की तुलना में टू ब्यूटीन की प्रतिशत मात्रा बहुत अधिक है, तो हम ये कहते हैं टू ब्यूटीन ही यहाँ पर मेन प्रोडक्ट के रूप में मिलता है। तो अणु के किस क्षेत्र से प्रोटॉन का विलोपन हो और कौन सी एल्कीन बने, इसको हम वर्णात् क्षेत्र की वर्णात्मकता रीजियो सेलेक्टिविटी कहते हैं। क्योंकि हमने जो टू ब्यूटेन लिया उसके अंदर टू ब्यूटीन जो थी वो 81 परसेंट है और वन ब्यूटीन जो है वो 19 परसेंट है। तो जो मेन प्रोडक्ट बना, तो हम ये कहेंगे अब जो मेन प्रोडक्ट बना उसी से ही हम बताते हैं कि उसी का ही यहाँ पर प्रोटॉन का विलोपन हुआ और वो एल्कीन यहाँ पर बनी, तो इसको हम रीजियो सेलेक्टिविटी कहेंगे। ये था एल्कोहल के निर्जलीकरण में क्षेत्र का वर्णात्मकता। अब उसके बाद हम इसके अंदर लेते हैं और है इसके बनाने का मेथड, और वो है by the hydrogenation of alkyne. ये अब यहाँ पर आ जाता है एडिशन रिएक्शन वाला। यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड के अंदर कन्वर्ट होता है। इसके अंदर एल्काइन का जब हम हाइड्रोजनेशन करवाते हैं तो एल्कीन बनती है। ये एडिशन रिएक्शन का एग्जाम्पल होगा। इससे पहले वाले थे एलिमिनेशन, ये है एडिशन, यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड के अंदर कन्वर्ट हो रहा है। इसी तरीके से एल्कीन को बनाने के और मेथड है, वो है by dehydrogenation of vicinal dihalides. यहाँ हमने एक डाईहेलाइड लिया, इसको जिंक के साथ जब गर्म करते हैं तो इसके अंदर वन टू एलिमिनेशन होता है और एक एल्कीन बनती है। इसी तरीके से एक मेथड और लेते हैं इसके प्रिपरेशन का, और वो है कॉल्बेज सिंथेसिस। इस कॉल्बेज सिंथेसिस के अंदर डाई सोडियम सक्सीनेट लिया है, और जब डाई सोडियम सक्सीनेट लिया है तो उससे हमको एथीन बनती है। तो डाई कार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम या फिर पोटेशियम सॉल्ट के विद्युत विश्लेषण से ये एल्कीन बनती है। और यहाँ एग्जाम्पल लिया डाई सोडियम सक्सीनेट और उसने एथीन बनाई। ये कुछ इसके बनाने के मेथड हैं एल्कीन के, जिनसे हम एल्कीन को बना सकते हैं। मेन जो है वो सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड में कन्वर्ट हुआ, एलिमिनेशन रिएक्शन, और जब ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड के अंदर कन्वर्ट होता है तो एडिशन रिएक्शन। ये देख के और फिर हम इसकी मैकेनिज्म समझाते हैं। Thank you.